अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम अपनी बेबी के लिए बहुत ही खूबसूरत और न्यू स्टाइल में फ़्रॉक बनाएंगे, वो भी हमारे ड्रेस से बचे हुए कपड़ों से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, ये हमारी शर्ट से बचे हुए एक्स्ट्रा पीसीज हैं, इससे हम अपनी फ़्रॉक पर डिज़ाइनिंग करेंगे। और ये हमारे पास ड्रेस से बचे हुए छोटे छोटे पीसीज हैं, इनको हम ज़ाया नहीं करते, इनसे हम अपनी फ़्रॉक पर डिज़ाइनिंग करेंगे। तो आपके पास जो छोटे छोटे पीसीज बच जाते हैं उनको ज़ाया ना किया करें। आपको आज आइडिया मिल जाएगा कि आप किस तरह से अपनी फ़्रॉक पर डिज़ाइनिंग कर सकते हैं इन छोटे पीसीस से। और ये हमारी कैपरी से बचा हुआ एक्स्ट्रा पीस है, इसकी साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। हमने इससे फ़्रॉक तैयार करनी है, तो इसकी जो चौड़ाई है वो हमने 18 इंच ली है। इसके बैक साइड की चौड़ाई हमने 18 इंच ली है और फ्रंट साइड की चौड़ाई कम है, तो साइड पर हम प्रिंटेड पीस अटैच कर लेंगे। और इसकी जो लंबाई है वो हमने 22 इंच ली है। जो साइड पर एक्स्ट्रा पीस अटैच करेंगे वो हमने जो हमारी शर्ट से बचा हुआ पीस है वो अटैच कर लेंगे। इसको हमने कुछ इस तरह से सेट करते हुए रखना है और इसकी जो रेब है वो हम निकाल लेंगे। कपड़े को हमने बिल्कुल सीधा कट कर लेना है। अक्सर जो हमारी ड्रेसेस वगैरह से कपड़े बचते हैं वो उनकी चौड़ाई फ्रॉक के लिहाज से कम होती है, तो आप इस तरह से फ्रॉक की साइड पर, फ्रंट साइड पर आप प्रिंटेड पीस अटैच करके अपनी फ्रॉक की चौड़ाई को मुकम्मल कर सकते हैं। ये हमारी शर्ट से बचा हुआ पीस है, तो हमने कुछ इस तरह से फ्रंट साइड पर इसको अटैच करना है। तो सबसे पहले हमने कुछ इस तरह से इसको सेट करते हुए रखना है। इसकी जो लंबाई है वो हमने अपने बैक पार्ट के बराबर ही रखनी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने साढ़े सात इंच फ्रंट साइड पर अटैच करना है और हाफ इंच जो है वो हमने सिलाई का मार्जिन रखते हुए इस पर अटैच करना है। व्यूअर्स, अगर आप मजीद एक्स्ट्रा पीसीस से तैयार की हुई फ्रॉक्स वगैरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप मेरे चैनल का विजिट करके देख सकते हैं। आपको कटिंग और स्टिचिंग की मुकम्मल वीडियो मिल जाएगी। और अगर आप अपनी बेबी के लिए पठानी फ्रॉक तैयार करना चाहते हैं बगैर लेसिस का यूज़ किए, हमारे ड्रेसेस वगैरह से जो एक्स्ट्रा पीसेस बच जाते हैं उनसे हमने बहुत ही खूबसूरत और न्यू स्टाइल में पठानी फ्रॉक्स की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, तो वो भी आप मेरे चैनल का विजिट करके देख सकते हैं। अब हम अपनी फ्रॉक के फ्रंट और बैक पार्ट के पीस को अलग कर लेंगे कट करते हुए। फ्रंट साइड है उसकी चौड़ाई हमने कम ली है और बैक साइड की चौड़ाई हमने सिंपल से ही मुकम्मल कर ली है। फ्रंट साइड पर हमने प्रिंटेड पीस अटैच करना था और बैक साइड हम इसकी सिंपल ही रखेंगे और फ्रंट साइड पर हम इसकी डिज़ाइनिंग वाली पट्टी अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हमने इसकी कटिंग करनी है, तो उसके लिए हमारी जो प्रिंटेड पीस की पट्टी है उसको हमने पहले अटैच कर लेना है और उसके बाद हम अपनी फ़्रॉक की कटिंग करेंगे। तो पहले हम इसको स्टिच कर लेते हैं। हमने सिंपल तरीके के साथ दोनों पट्टियों पर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए व्यूअर्स, हमने प्रिंटेड पीस को फ्रंट पार्ट पर अटैच कर लिया है। अब इसको हमने कुछ इस तरह से फोल्ड करते हुए रखना है। इसी तरह हम अपने बैक पार्ट को भी फोल्ड कर लेंगे सेंटर से। अब ऊपर की तरफ हम अपनी फ्रॉक के फ्रंट पार्ट के पीस को कुछ इस तरह से सेट करते हुए रखेंगे। हमने जो प्रिंटेड पट्टी अटैच की है उसको हमने नीचे की तरफ किया है और ऊपर की तरफ हमने सिंपल पीस को रखा है।
अब
हम अपनी फ्रॉक की कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम तीरे का निशान लगाएंगे जो हमने पाँच इंच पर लगाया है। अब हम कंधे का निशान लगाएंगे, ये हम साढ़े पाँच इंच पर लगाएंगे। चेस्ट का निशान हमने सात इंच पर लगाया है। अब हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। इस तरह से आप आसानी के साथ कंधे को गुलाई में शेप देकर कट कर सकते हैं। तो अब हमने फिटिंग का निशान लगा लेना है। फिटिंग का निशान हम छः इंच पर लगाएंगे।
अब हमने अपने चेस्ट के निशान को फिटिंग के निशान के साथ कुछ इस तरह से मिला लेना है और नीचे की तरफ हम हल्का सा फ्रॉक को ए लाइन शेप दे लेंगे। ये हमारी फ्रॉक की फिटिंग का निशान है। बाहर की तरफ हम एक इंच का मार्जिन रखते हुए कटिंग का निशान बना लेंगे। कुछ इस तरह से हमने पैटर्न को ड्रॉ करना है। ये हमारी कटिंग का मार्जिन है। अब हमने जो कटिंग वाला निशान लगाया है उसको हमने कुछ इस तरह से कट कर लेना है, जैसे हमने पैटर्न को ड्रॉ किया था। अब कंधे को भी गुलाई में शेप देते हुए हमने कट कर लेना है। ये देखिए व्यूअर्स, हमने अपनी फ्रॉक की कटिंग कर ली है। ऊपर की तरफ हम हाफ इंच पर तिरछा कट कर लेंगे और नीचे से हल्का सा हम अपनी फ्रॉक को गुलाई में शेप दे लेंगे। नीचे की तरफ हमने फ्रिल अटैच करनी है प्रिंटेड पीस से। ये देखिए हमने अपनी फ्रॉक की कटिंग मुकम्मल कर ली है। अब इसके हम नेक की कटिंग कर लेंगे। नेक की जो हमने चौड़ाई लेनी है वो हम दो इंच लेंगे और इसकी लंबाई हम साढ़े तीन इंच लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हमारा ये सिंपल पीस की साइड पर Neck Design बनेगा तो हमने इस पर डिज़ाइनिंग करनी है, इसलिए हमने इसकी चौड़ाई और लंबाई अपने हिसाब से ही रखी है। अब इसकी हमने गुलाई में शेप देते हुए कट कर लेना है। आप अपनी मर्जी से इसको वी या चौरस शेप भी दे सकते हैं। हमने गुलाई में शेप देते हुए अपने गले को कट किया है। बैक गले को भी हमने दो इंच पर डीप कट कर लिया है और बैक साइड पर हमने कट लगा लिया है बटन टेक बनाने के लिए। अब हमारी शर्ट से बचे हुए इस एक्स्ट्रा पीस से हम फ्रिल भी कट करेंगे और अपने कंधे के लिए भी फ्रिल कट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको बिल्कुल सीधा कट कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा पीस है उसको हम अलग कर लेंगे। एक्स्ट्रा पीस को कट करने के बाद हमने कुछ इस तरह से इसको फोल्ड करना है और सेंटर से कट कर लेना है। ये देखिए बस हमने अपनी फ्रॉक के फ्रंट और बैक पार्ट के लिए दो फ्रिल कट कर ली हैं और ये जो दो पीस हैं इनसे हम अपनी फ्रॉक के कंधे के लिए फ्रिल कट करेंगे। तो इसको हमने कुछ इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए रखना है। ये हमारे पास दो पीस है तो इसको हमने लंबाई में एक इंच पर निशान लगाना है। ये हमने ओपन साइड पर लगाना है और इसको हमने कुछ इस तरह से तिरछी शेप देते हुए कट कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से हमने एक इंच पर इसको कट कर लेना है। जो फ्रंट साइड पर हमने एक इंच का निशान लगाया था और सेंटर में हम इसके कट लगा लेंगे दोनों पीसीज के। इसकी मैं आपको चौड़ाई बता देती हूँ कि हमने इसकी चौड़ाई कितनी ली है कटिंग करने के लिए। तो इसकी चौड़ाई हमने सात इंच ली है। हमने अपनी फ्रॉक के फ्रंट साइड का जो सिंपल पार्ट है उस पर डिज़ाइनिंग करनी है, तो उसके लिए हम पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे। हमने कुछ इस तरह से पैटर्न को ड्रॉ करना है। हमने डिज़ाइनिंग के लिए अपने पैटर्न को कुछ इस तरह से शेप दी है। आप अपनी मर्जी से इसको कोई भी शेप दे सकते हैं। हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया है उस पर डिज़ाइनिंग करने से पहले हम अपने नेक को स्टिच कर लेंगे। नेक को स्टिच करने के लिए हमने ये एक्स्ट्रा पीस लिया है। इसको हमने कुछ इस तरह से सेट करते हुए गले के नीचे की साइड पर रखना है और गले के बराबर ही हमने इस पीस को कट कर लेना है और बाहर की साइड से हम डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए इसको कट कर लेंगे। इसी तरह हम अपने बैक गले पर भी अटैच करने के लिए पट्टी को कट कर लेंगे। अब गले को हमने कुछ इस तरह से ओपन रखना है और फ्रंट साइड पर इस गले की पट्टी को रखते हुए स्टिच कर लेना है एक पाँव की सिलाई लगाते हुए। ये देखिए व्यूअर्स, हमने पट्टी को स्टिच कर लिया है अपने नेक पर। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे हल्के हल्के कट लगाकर। तमाम एक्स्ट्रा कपड़े को हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और इसको हमने अच्छे से प्रेस कर लेना है और इसके तमाम एक्स्ट्रा कपड़े को हमने हैंड स्टिच कर लेना है।
ये देखिए हमने कुछ इस तरह से तमाम एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर की तरफ करते हुए हैंड स्टिच कर लेना है। ये देखिए बस हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ अपने बैक और फ्रंट गले को स्टिच कर लिया है। अब हमने जो फ्रॉक की फ्रंट साइड पर पैटर्न को ड्रॉ किया था उस पर हमने डोरी अटैच कर लेनी है।
हमारे
हमारे पास जो ब्लैक सिंपल कपड़े का पीस था उससे हमने ये डोरी तैयार कर ली है एक पाँव की सिलाई लगाकर। अगर आपके पास बाजार से ली हुई डोरी है तो वो भी आप अटैच कर सकते हैं। तो हमने ये खुद तैयार की है एक पाँव की सिलाई लगाकर रेबदार कपड़े पर। तो हमने इस डोरी को सीधी तरफ फोल्ड कर लिया तो इसकी शेप कुछ इस तरह से आई है। हमने सिंपल तरीके के साथ ही ये डोरी तैयार की है। तो आप इस तरह से एक पाँव की सिलाई लगाकर भी किसी भी कपड़े से ये डोरी तैयार कर सकते हैं जो आपके ड्रेस के साथ कंट्रास्ट हो। तो हमने ब्लैक ये डोरी तैयार की है। तो इसको हमने कुछ इस तरह से रखते हुए अटैच कर लेना है अपनी फ्रॉक पर। हमने इसकी सेंटर में सिलाई लगाकर इसको अटैच करना है और हमारी ये छोटे वाली डोरी है इसको हमने बड़े वाली डोरी के नीचे की तरफ रखते हुए अटैच करना है। तो इसके सेंटर में हम सिलाई लगा लेंगे और इसको अपनी फ्रॉक पर अटैच कर लेंगे। ये देखिए वर्स हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ जो पैटर्न ड्रॉ किया था उस पर डोरी को अटैच कर लिया है। अब इस पैटर्न पर हमने जो पत्तियाँ अटैच करनी है उनको हमने ड्रॉ कर लेना है। ये हमने हार्ड पेपर लिया है, इस पर हम अपनी पत्तियों को ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से हमें आसानी के साथ तमाम पत्तियों की शेप एक जैसी ही आएगी। तो हमने एक बड़ी पत्ती तैयार करनी है और एक उससे छोटी पत्ती तैयार करनी है। तो आपने कुछ इस तरह से पहले हार्ड पेपर पर पत्तियों को ड्रॉ कर लेना है। इस तरह से हमारी तमाम पत्तियां जो होंगी उनकी शेप बिल्कुल बराबर आएगी। हमने हार्ड पेपर से जो पत्तियां कट की हैं उनको हमने कुछ इस तरह से बुकरम पर रखते हुए ड्रॉ कर लेना है और बुकरम से हमने ये पत्तियाँ कट करनी है। हमने बड़े साइज़ में चार पत्तियाँ कट करनी है और हमने जो छोटे साइज़ में पत्तियाँ कट करनी है वो हमने नौ करनी है। तो इसी तरह हम इसको अपने पैटर्न पर अटैच करेंगे। ये देखिए हमने पत्तियों को ड्रॉ कर लिया है, अब इसको हमने कट कर लेना है। ये देखिए बस हमने अपनी तमाम पत्तियों को कट कर लिया है। हमने ये पत्तियाँ अपनी फ्रॉक पर डिज़ाइनिंग के लिए कट की हैं। अगर आप अपने ड्रेस पर डिज़ाइनिंग करना चाहते हैं तो आप पत्तियों की शेप को थोड़ा सा बड़ा करके भी अपने ड्रेस पर भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। ये बनकर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ये देखिए हमारे पास जो एक्स्ट्रा पीस था इस पर हमने इसको अटैच कर लेना है। ये देखिए बस एक्स्ट्रा पीस पर हमने इसको अटैच कर लिया है। अब इसके बिल्कुल जैसे इसकी शेप है इस पर हमने सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए बस हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब इसके एक्स्ट्रा कपड़े को हमने हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए कट कर लेना है। ये देखिए हमने बिल्कुल जैसे इसकी शेप है इसी तरह इसको शेप देते हुए कट कर लेना है और इसकी जो कट है उधर हमने हल्का सा कट भी लगाना है ताकि ये अच्छे से सीधी तरफ फोल्ड हो जाए। अब बैक साइड से हमने इसको हल्का सा कट लगाना है ताकि ये आसानी के साथ सीधी तरफ फोल्ड हो जाए। इसको हमने बैक साइड से कट लगाकर सीधी तरफ फोल्ड करना है। इसी तरह हमने अपनी तमाम पत्तियों को सीधी तरफ फोल्ड कर लेना है और इसकी जो हमने पत्तियों की शेप है इसको अच्छे से बाहर की तरफ किसी भी नोकदार चीज़ से निकालना है ताकि हमारी पत्ती की शेप बहुत ही खूबसूरत आए और हमारा डिज़ाइन भी बनकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे। तो ये देखिए हमने अपनी पत्ती को बहुत ही फिनिशिंग के साथ निकाल लिया है। इसी तरह हमने अपनी तमाम पत्तियों को भी तैयार कर लिया है। अब इसको हम पैटर्न पर अटैच करेंगे। तो पैटर्न पर अटैच करने से पहले हम अपनी फ्रॉक को स्टिच कर लेंगे। दोनों पार्ट को हम अटैच कर लेंगे। ये देखिए दोनों पार्ट को हमने अटैच कर लिया है। अब हमने जो कंधे के लिए फ्रिल कट की थी उसको भी हमने स्टिच कर लिया है। फ्रंट साइड से सिंपल तरीके के साथ स्टिच किया है और कंधे वाली साइड पर हमने मशीन की सिलाई को बड़ा करते हुए डबल सिलाई लगा ली है। अब इस पर भी हमने चुनट डाल लेनी है। ये देखिए हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ चुनट डाली है। अब इसको हम हमने कुछ इस तरह से अपनी फ्रॉक को ओपन करना है और इसके कंधे के सेंटर में हमने जो कट लगाया था उसको हमने कंधे पर रखते हुए अटैच कर लेना है दोनों साइड पर। ये देखिए व्यूअर्स, बहुत ही फिनिशिंग के साथ दोनों साइड पर हमने फ्रिल को अटैच कर लिया है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको भी हमने अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस पर एक पाँव की सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह हमने दूसरी साइड की फ्रिल को भी सीधी तरफ फोल्ड करना है और उसके एक्स्ट्रा कपड़े पर भी हमने सिलाई लगा लेनी है फिनिशिंग के साथ। व्यूअर्स, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करके भी ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी डिज़ाइनिंग कैसी लगती है। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये देखिए व्यूअर्स, हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ दोनों साइड पर फ्रिल अटैच कर ली है। अब हमने जो पत्तियां तैयार की थी उनको हमने कुछ इस तरह से शेप देते हुए अपने पैटर्न पर रखना है जो हमने डोरी अटैच की थी। हमने कंधे वाली साइड पर दो छोटी पत्तियाँ अटैच की हैं और सेंटर में हमने जो फ्लावर बनाया है उस पर भी हमने पांच छोटी पत्तियाँ ही अटैच की हैं और नीचे की तरफ हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया है एक साइड पर हमने तीन बड़ी पत्तियां अटैच की हैं और एक साइड पर एक बड़ी पत्ती और दो साइड पर हमने छोटी पत्तियां अटैच की हैं। इस तरह से हमने अपने पैटर्न को शेप देनी है। अब इन तमाम पत्तियों को हमने फिनिशिंग के साथ स्टिच करना है, तो उससे पहले हम इसको यू एच यू की मदद से अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि जब हम इस पर सिलाई लगाएं तो हमें आसानी के साथ सिलाई लग जाए और हमारी पत्तियां आगे पीछे ना हो और इनकी शेप भी ख़राब ना हो। तो हमने यू एच यू की मदद से तमाम पत्तियों को पहले अच्छे से अपनी जगह पर सेट कर लेना है और फिर हम इसकी किनारे पर फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे। सेंटर में हमने इसके ब्लैक कलर के बटन बनाकर अटैच करने हैं जो हम खुद ही तैयार करेंगे। अगर आपके पास पल्स वगैरह हैं तो वो भी आप अटैच कर सकते हैं। हम ऑफ कैमरा ही इस पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए व्यूअर्स, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने तमाम पत्तियों की किनारे पर सिलाई लगा ली है और सेंटर में हमने बटन भी बनाकर अटैच कर लिए हैं। तो आप इस तरह से बटन बनाकर भी अटैच कर सकते हैं और पल्स भी लगा सकते हैं। अब हम अपनी फ्रॉक के नीचे की तरफ फ्रिल अटैच कर लेंगे। फ्रिल अटैच करने के लिए हमने सिंपल तरीके के साथ एक साइड से फ्रिल को स्टिच कर लिया है। अब हमने कुछ इस तरह से फ्रिल पर हल्की हल्की प्लेट्स डालकर इसको अपने घेर पर अटैच कर लेना है। इसी तरह हम बैक घेर पर भी अटैच कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने फ्रंट और बैक पार्ट पर फ्रिल को अटैच कर लिया है। अब हम अपनी फ्रॉक की फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह हम दूसरी साइड पर भी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, मुकम्मल स्टिच होने के बाद हमारी फ्रॉक की फाइनल लुक कुछ इस तरह से आई है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको आज का डिज़ाइन कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।